इस दौरान बड़ी संख्या में लोगों ने रक्तदान किया वहीं अमित राज ने भी सभी से साल में एक बार रक्तदान करने की अपील की सिंग्रॉली में कायटराइस पब्लिक स्कूल के संचालक की माता जी की पुन्य तिथी पर कायटराइस पब्लिक स्कूल में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया जिसमें बड़ी संख्या में महिला और पुरूशों ने रक्तदान किया यह रक्तदान शिविर रक्तदान ल स्कूल के संचाला का मितिराज ने रख्तेदान में भाग लेने वालों और सहयोग प्रदान करने वालों को धनेवाद दिया और आम चंता से अपील करते हुए कहा कि जो व्यक्ति पूरी तरह से स्वस्थ हो किसी भी प्रकार के कोई बीमारी नहों व्यक्ति कम से कम साल में एक ब्लड रक्षदान जरूर करें जब मैसे जाता है तभी यह ध्यान आजाता है कि तुम हमें तो हम तुम्हें आजादी देंगे तो आप फुन देगे और फिर किसी ने किसी तक आम आएगा इसलिए दिये ही जाता है इससे च्छी बात और क्या होगी चार पाल बार तो हुई ग पिछले साल भी यह कारक्रम हुआ था तुम्हें जल्वरी के जी क्योंकि यह सब्सक्राइबी फांडेशन है वरी पुझ्य माता जी के नाम से यह संस्था है और उन्हीं के पुन्य तिथी पर हम लोगों ने यह कारक्रम पिछले साल भी आउज़ित किया था और यह दूसरा उसी क्रम में दूसरा इसाल होगा है अभी तक के समय तक मुझे जानकारी मैंने लगवद 30 यूनिक ब्लड डोनेशन हो चुका है पचास का एक लक्ष है ब्लड की सरुस्या मुझे लगता है कि यहां सर्व दिवित है कि इस तरह से लगतार बढ़ते जा रही है और लोगों क जागरूख करने की अव्चक्ता समझ में आती है खास करके ग्रामीन शित्रों में लोग कई वार भैवस या ज्यानतावस जो है ब्लड डोनेशन नहीं करना चाते हैं तो ब्लड डोनेशन जो हम करते हैं और यही रखते काम आता है क्योंकि हो सकता है कि जब जुरत हो उसमें लेकिन अगर बैंक में है तो मिल जाएगा वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विशलेशन हम करते हैं सत्यका अनवेशन दखल नियूज आपके हद में आप देख रहे हैं दखल